तो सभी देवियों सज्जनों को राम राम, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग एकदम फर्स्ट क्लास होंगे, चकाचक होंगे। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं कुछ सावधानियां बताने वाला हूं आपको, क्योंकि देखिए गूगल सर्च इंजन जो है लगभग हमारे डेली लाइफ का एक हिस्सा बन चुका है। यानी बहुत सारे काम ऐसे हैं जो हम बिना गूगल पे सर्च किए, बिना गूगल की सहायता के हम पूरा ही नहीं कर सकते। वैसे भी आप टीवी पे देख रहे होंगे आजकल कितना एडवर्टाइजमेंट आता है, मतलब कुछ भी पूछना हो, कोई भी क्वेश्चन हो आपका, दुनिया का किसी भी सब्जेक्ट से संबंधित क्वेश्चन हो, उसका जवाब आपको चाहिए तो बस गूगल से पूछ लीजिए। तो इसी सर्च करने से संबंधित ये सावधानी है, और ये ऐसी सावधानी है कि ऐसा नहीं है कि ये केवल आप सुने और इसको इग्नोर कर दिए, ऐसा नहीं है। ये सावधानी ऐसी जो मैं बताने जा रहा हूँ, अगर आपसे ये कहीं असावधानी होती है, आपसे ये गलती होती है, तो आपको जेल भी जाना पड़ सकता है या लाखों लाखों का जुर्माना भरना पड़ सकता है। आजकल जितने भी मोबाइल के यूजर हैं उनमें से कोई भी ऐसा नहीं होगा जिसको Google Search के बारे में ना पता हो, जो गूगल सर्च इंजन का इस्तेमाल ना करता हो। तो गूगल पे ऐसे ही सर्च करने के मामले में कुछ कंडीशंस होती हैं, ठीक है ना, जो कुछ ऐसे वेबसाइट्स हैं, कुछ ऐसे मैटर्स हैं जो आप सर्च करेंगे और अगर तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि जैसे मान लीजिए, देखिए ये मेरा गूगल पे सर्च किया हुआ सारा आइटम है, जो भी मैंने चीज़ें सर्च की हैं। अब इसको मैं पूरा जहाँ तक देखना चाहूँ देख सकता हूँ, लेकिन अगर मैं इसका हिस्ट्री क्लियर कर दूँ तो ये अपने आप ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना। लेकिन आप अपने मोबाइल के अंदर ये ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन आपका रिकॉर्ड, जो भी चीज़ें आप सर्च करते हैं वो गूगल के सर्च इंजन पे एक रिकॉर्ड रखता है और महीनों महीनों तक का रिकॉर्ड आपका मिल जाएगा वहाँ पर, जो भी चीज़ें आप सर्च करते होंगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं ये बताना आपको उचित समझ रहा हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सर्च करने पे आपको दंडित होना पड़ सकता है। जैसे में मैं आपको सबसे पहला जो चीज़ है जो मैंने नोटिस करी है या मैंने नोट किया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों गूगल ने हमारे लाइफ को बहुत ज़्यादा आसान कर दिया है। काफ़ी ऐसे मैटर्स हैं, काफ़ी क्वेश्चंस हैं, काफ़ी जानकारियाँ ऐसी हैं जो हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। हम घर बैठे अपने मोबाइल से कुछ भी जान सकते हैं। दुनिया का कोई भी क्वेश्चन हो, किसी भी चीज़ के बारे में जानना हो या देखना हो तो हम घर बैठे अपने मोबाइल के द्वारा जान सकते हैं। लेकिन इसी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम सर्च अगर करते पकड़े जाते हैं, यानी कानूनी रूप से, जिन पे कानूनी रूप से बैन है, सामाजिक रूप से बैन है, अगर हम उसको सर्च करते हैं और अगर कहीं कानून की निगाह में पड़ गए तो हमें जेल भी जाना पड़ सकता है। ग्रामीण इलाकों के लोग ज़्यादातर जागृत नहीं है इस चीज़ में, लेकिन शहरों में ऐसा हो रहा है और पकड़े भी जाते हैं लोग, ठीक है ना। तो उसी में अपना सबसे पहला जो मैं आपको सब्जेक्ट बताने वाला हूँ वो है चाइल्ड पोर्न। दोस्तों पोर्न मूवीज़, पोर्न पिक्चर्स, ऐसा नहीं है कि लोग ऐसा नहीं है कि ये पूरी तरीके से बैन है इंडिया में, लोग देखते भी हैं और बड़े मज़े लेके देखते हैं पोर्न वीडियोस, पोर्न फोटोज़, लेकिन इसमें कुछ कंडीशंस हैं जो कि पूरी तरह से बाधित है। पोर्न बच्चों का अगर है, चाइल्ड पोर्न, यानी कि अगर बच्चों का कोई पोर्न वीडियो अगर आप सर्च करते हैं, ठीक है ना। देखिए सरकार भी इसको लेकर के काफ़ी सख्त है, और हालांकि इसके बावजूद भी लोग चाइल्ड पोर्न सर्च करते हैं, ठीक है ना, और जेल भी जाना पड़ता है लोगों को, क्योंकि ये गैर कानूनी है। अगर चाइल्ड पोर्न आप सर्च करते हैं तो ये जेल भी जाना पड़ सकता है। और चाइल्ड पोर्न सर्च करने वाले लोगों को मिनिमम पाँच साल की सज़ा है, अधिकतम सात साल की सज़ा का प्रावधान है। तो इसलिए कभी भी इस तरह की चीज़ें सर्च ना करें। सेकंड नंबर पे है छेड़छाड़ या दुर्व्यवहार झेलने वाली पीड़िता का नाम और फोटो शेयर करना। दोस्तों किसी भी लड़की के साथ अगर छेड़छाड़ जैसी घटना हो गई हो, बाय the way अगर आपके सामने वो कहीं पड़ती भी है, आपने उसकी पिक ले ली या वीडियो ले ली, तो कभी भी ये गलती ना करें कहीं सार्वजनिक करने की, कहीं भी फेसबुक पर डाल देने की या व्हाट्सएप पर डाल देने की, ठीक है ना। किसी भी छेड़छाड़ या दुर्व्यवहार पीड़िता के नाम और उसकी फ़ोटो को शेयर करना गैर कानूनी है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से किसी भी छेड़छाड़ या दुर्व्यवहार पीड़िता के नाम और फोटो को उजागर करना गैर कानूनी करार दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के मुताबिक कोई भी व्यक्ति प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक या सोशल मीडिया आदि किसी भी प्लेटफॉर्म से छेड़छाड़ या दुर्व्यवहार पीड़िता की पहचान जाहिर कर देता है तो उसको दंडित किया जाएगा। इसलिए इस चीज़ के प्रति सचेत रहें। कभी भी अगर बाई चांस आपने किसी भी ऐसे व्यक्ति का फोटो ले ले भी लिया तो उसको सार्वजनिक न करें, कहीं भी सोशल मीडिया पर पोस्ट ना करें, व्हाट्सएप, फेसबुक या इंस्टाग्राम या कहीं पर भी। इवन आप किसी दोस्त मित्र के साथ भी शेयर ना करें, दिखाएं भी मत, क्योंकि ये वैसे भी गलत है। अब है फिल्म पायरेसी। रिलीज से पहले ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर किसी भी फिल्म को लीक करना या फिर पायरेसी फिल्म को डाउनलोड करना अपराध है। मोदी सरकार के कैबिनेट ने सिनेमेटोग्राफी एक्ट उन्नीस सौ बावन में संशोधन मंजूर कर लिया है। कैबिनेट के नए फैसले में फिल्म पायरेसी को अब एक गंभीर अपराध माना जाएगा। ऐसा करने पर कम से कम तीन साल की सजा और दस लाख रुपए जुर्माना देना होगा। इस कानून के दायरे में वे लोग भी आएंगे जो सिनेमा घरों में फिल्म की रिकॉर्डिंग करते हैं, ठीक है ना। तो ऐसा होता है कि जैसे मान लीजिए जब किसी ने करोड़ों करोड़ों रुपए खर्च करके फिल्म बनाई और वो कहीं अगर फर्स्ट टाइम कहीं लॉन्च करता है या फिर किसी सिनेमाघर में फर्स्ट टाइम लगता है और वहीं से किसी ने वीडियो बना करके और पूरा सोशल मीडिया पे वायरल अगर कर दिया, क्योंकि नई मूवी है तो लोग सर्च करते हैं। अब वो अगर पूरा फैल गया किसी के द्वारा तो सोचिए वो फिल्म मेकर्स का कितना नुकसान होगा। ज़्यादातर लोग मोबाइल में ही देख लेना चाहते हैं, घर बैठे देख लेंगे, फिर सिनेमा हॉल में, सिनेमा घरों में जाएंगे, फिर सिनेमा घरों में लोग जाएंगे नहीं देखने के लिए, फिर फिल्म की कमाई नहीं हो पाएगी उतनी। या फिर सिनेमा घर की बात अलग कर दें, वैसे भी आजकल मोबाइलों पे ही ऑनलाइन लॉन्चिंग ज़्यादातर मूवीज़ का हो रहा है, लेकिन ऑनलाइन पेड होते हैं, उनके लिए कुछ पैसे खर्च करने पड़ते हैं, तब जाके हम देख पाते हैं नए मूवीज़ को। अगर किसी ने पहले ही देख करके उसको लीक कर दिया, इधर उधर फैल गया, फिर उसको नुकसान होता है कंपनी को, जो भी उस मूवी को बनाई है, इसलिए इसको भी अपराध माना गया है। और कभी भी ऐसी मूवीज़ को डाउनलोड भी करने की कोशिश ना करें। डाउनलोड तो लोग कर ही लेते हैं कहीं ना कहीं से, आजकल क्या करें, इतनी पायरेसी हो चुकी है। लेकिन वैसे आप जान लीजिए कि ये दंडनीय अपराध है और सरकार भी इसके लिए सज़ा देती है। इसके बाद हम बात करते हैं गर्भ से संबंधित मैटर्स। आप भी जानते हैं कि समाज में ऐसे बहुत से युवक युवतियाँ भी हैं और अन्य लोग भी हैं जो जो ये काम करना चाहते हैं। मैं खुल के नाम नहीं लेना चाहता, यूट्यूब की गाइडलाइंस के हिसाब से हो सकता है कहीं इसमें दिक्कत हो। तो स्क्रीन पे आपके सामने है इस जिसके बारे में बात कर रहा हूँ, तो ये भी इलीगल है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ये समस्या आती है अगर किसी तरह की अनैतिक संबंधों के द्वारा या कैसे भी अगर ये समस्या अनैतिक संबंधों के द्वारा अगर कुछ इस तरह की स्थिति उत्पन्न हो जाती है तो लोग ऑनलाइन सर्च करने लगते हैं कि कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं, क्या तरीके हैं इसको यानी नुकसान करने के।
इसको आप इस वे से लेकर के देखिए कि जैसे मान लीजिए आपसे किसी ने अगर किसी बात के बारे में पूछा कि ये दिक्कत है क्या करें, इसका मतलब ये हुआ कि अगले को ज़रूरत है, अगला ये काम करना चाहता है। वैसे ही इसमें है, गूगल सर्च इंजन पे जब आप इस चीज़ को डालेंगे, इसका उत्तर पाना चाहेंगे, तो जाहिर सी बात है वो इससे ये पता चल रहा है कि आपको इसकी ज़रूरत है, आप ऐसा करना चाहते हैं या आप करेंगे।
तो ये चीज़ें अगर आप सर्च करते हुए पकड़े जाते हैं, आपके सर्च इंजन में अगर बाय रिकॉर्ड अगर इस तरह का चीज़ मिलता है और कानूनी नज़र उस पर पड़ गई तो फिर आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। इसलिए इसके लिए बिल्कुल भी सावधान रहें, क्योंकि सरकार इस चीज़ के प्रति बहुत ही ज़्यादा गंभीर है। अब किसी की प्राइवेट फ़ोटो और वीडियो, दोस्तों गूगल सर्च इंजन पे आप फ़ोटो किसी का भी नाम डाल करके सर्च करेंगे तो बहुत सारे तमाम फ़ोटोज़ आ जाते हैं। लेकिन ये एक चीज़ जान लीजिए कि सारे फ़ोटोज़ फ्री टू यूज़ नहीं होते, यानी हर फ़ोटो का आप इस्तेमाल अपने हिसाब से नहीं कर सकते। उसमें एक ऑप्शन आता है सेटिंग के अंदर, ठीक है ना, ब्राउज़र की सेटिंग में एक ऑप्शन आता है फ्री टू यूज चुनना पड़ता है उसमें, यानी कि जो फ़ोटो आपको अधिकार दिया जा रहा है यूज़ करने के लिए उसका ही इस्तेमाल कहीं आप कर सकते हैं, देखने के लिए बस है वो, आप देख सकते हैं, ब्राउज कर सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन उसको डाउनलोड करके या फ़ोटो की कॉपी लेकर के कहीं और आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इस चीज़ के प्रति सचेत रहें, क्योंकि वो किसी की प्राइवेट संपत्ति होती है। तो ये अब तक जितने मैंने बताए हैं ये सरकारी रूप से, कानूनी रूप से गुनाह है, ठीक है। आजकल आपको बहुत सारे वीडियो फोटोज ऐसे दिख जाएंगे, कहीं महिलाओं के बीच में अगर लड़ाई झगड़े हो रहे हों, कई बार इसको अभी कुछ दिन पहले स्कूल की लड़की आपस में मारपीट कर रही हैं, उसकी वीडियो किसी ने बना के डाल दिया, तो अगर वो लड़की चाहे तो जिसने भी उस वीडियो को डाला है उसके ऊपर केस कर सकती है, ठीक है ना, क्योंकि वो उसकी प्राइवेसी को ख़त्म कर रहे हैं।
उसकी मर्ज़ी के बगैर अगर आपने उसकी फ़ोटो, लड़की हो, लड़का हो, औरत हो, किसी का भी, अगर उसकी मर्ज़ी नहीं है तो आप उसकी वीडियो या आप उसकी वीडियो या फ़ोटो कहीं भी शेयर नहीं कर सकते, सोशल मीडिया पर नहीं सेंड कर सकते, इस चीज़ का अधिकार आपको नहीं है। तो ये कानूनी रूप से एक, देखिए सबसे बड़ी समस्या है ये ये आजकल अक्सर देखने को मिल रहा है, कहीं भी किसी का भी फ़ोटो लेकर के कोई भी सेंड कर देता कहीं पर भी, तो ये गलत है, कानूनी रूप से ये गुनाह है, इसको करने से बिल्कुल बचिए। इसके बाद आते हैं अब दवाइयों पे। देखिए दवाइयाँ सर्च करना, नाम से सर्च करना या बीमारी बता करके सर्च करना, फलाना बीमारी का क्या इलाज है, क्या दवा है, ऐसा करके जा कर के डायरेक्ट मेडिकल स्टोर से दवाइयाँ लेकर के खाना, यूज़ करना, खुद सेल्फ ट्रीटमेंट करना कुछ हद तक ठीक है, छोटी मोटी दिक्कतें हो गई उस वहाँ तक तो ठीक है, लेकिन कोई गंभीर बीमारी है और उसका भी आप Google Search इंजन पे सर्च करके अगर इलाज कर रहे हैं घर पे, तो ये गलत होता है। हालांकि आप एक चीज़ नोटिस करते हैं या नहीं करते हैं, कभी भी आप इस तरह की दवाइयाँ सर्च करेंगे तो वहाँ नीचे एक नोट आपको लिखा हुआ मिलेगा कि ये आप अपने ये आप अपने विवेक से ही इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें इस वेबसाइट की कोई जिम्मेदारी नहीं है, ठीक ना। तो ये चीज़ भी आप लोगों को देखना चाहिए, डिस्क्लेमर भी पढ़ लेना चाहिए। जिम्मेदारी किसी की नहीं होती है, वो बस कुछ प्रिस्क्राइब कर दिए गए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप बस पढ़ें और उसका इस्तेमाल करना शुरू कर दें। कुछ कंडीशंस होती हैं, छोटे मोटे इलाज तो आप कर सकते हैं, लेकिन किसी गंभीर बीमारी के इलाज के लिए सर्च करके दवाइयाँ खुद करना ये आपके खुद के लिए घातक साबित हो सकता है। इसके लिए कानूनी रूप से कोई वो बात नहीं है, लेकिन ये नुकसानदायक होता है जो कि लोग करते हैं। मोबाइल ऐप या सॉफ्टवेयर, Google Search के जरिए कई बार फिशिंग या फर्जी ऐप्स और सॉफ्टवेयर हम डाउनलोड कर लेते हैं जो हमारे डिवाइस को नुकसान पहुंचा सकते हैं। ऐसे में किसी ऐप को आप गूगल प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से ही डाउनलोड करें। यही नहीं, किसी भी सॉफ्टवेयर को कंपनी की आधिकारिक वेबसाइट से ही डाउनलोड करना चाहिए। आपको यूट्यूब पर वीडियो देखते समय तमाम ऐड दिख जाएंगे, फला एप्लीकेशन, फला एप्लीकेशन, दुनिया भर के एप्लीकेशन आज के टाइम में आ गए हैं। तो ऐसा नहीं है कि नीचे देखिए उसका इंस्टॉल करने का ऑप्शन भी नीचे दिया होता है, तो कहीं से भी मत मत इंस्टॉल कर लीजिए आप, ठीक है ना। उसको आप Google Search, उसको आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, वहाँ पर बाकायदा वो नाम डालिए, अगर मिलता है तो वहाँ से तो वहाँ से ही आप इंस्टॉल कीजिए, ठीक है ना। कहीं से भी आपको लिंक मिल जाए तो तुरंत इंस्टॉल मत करिए, क्योंकि काफ़ी ऐसे सॉफ्टवेयर आज के टाइम में आने लगे हैं जिनके अंदर वायरसेज होते हैं जो आपके डिवाइस के जो भी स्टोरेज हैं, पासवर्ड, सिक्योरिटी से संबंधित जितने भी बैंकिंग के संबंधित डिटेल्स हैं वो किसी और को जा सकता है, ठीक है ना। इसके लिए आप खुद सेफ रहें, ये अपने अवेयरनेस के लिए है। देखिए किसी भी कंपनी का, वो चाहे टेलीकॉम, मतलब देखिए कोई भी कंपनी हो, अगर उसके कस्टमर केयर से आपको ज़रूरत है तो आप ठीक है Google Search इंजन पे डाल लिए, लेकिन आज के टाइम में ऐसा है कि बहुत सारे रिजल्ट आपके सामने देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको किसी कंपनी का एक्चुअल कस्टमर केयर नंबर चाहिए ही तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पहले आप सर्च करिए, Google Play Store, Google search पे आप उस उसकी कंपनी का नाम डालिए, ऑफिशियल वेबसाइट सर्च कीजिए, ठीक है। वहाँ पर जाकर के आपको कहीं ना कहीं ऊपर या नीचे ऊपर या नीचे कहीं ना कहीं आपको कंपनी का कस्टमर केयर नंबर मिल ही जाता है, तो वहाँ से ही आप संपर्क करें, ना कि कोई सा भी नंबर देख के संपर्क कर लिया करें आप। इससे कई बार लोगों को नुकसान हो जाता है, गलत नंबर मिला बैठते हैं लोग, फिर उधर से कुछ चीज़ें ऐसी पूछी जाती हैं जो आपको नहीं बतानी चाहिए, फिर भी आप उसे शेयर करते हैं और फिर बाद में आपको नुकसान हो जाता है। तो ये थी कुछ जानकारियाँ, और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको एक बार लाइक करके सब्सक्राइब करके जुड़े रहें चैनल के साथ इसी तरह की तमाम तरह की जानकारियों के लिए। वीडियो पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।